गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम कर रहे हैं class 8th exercise 4.2। तो फर्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है ये क्वाड्रिलेटरल हमें ड्रा करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे साइड ले रहे हैं एल आई 4 सेंटीमीटर, ये आपने यहाँ पे यूज़ किया 4 सेंटीमीटर, ये आपके पास एल आई। अब हमें चेक करना है अगली हमारे पास साइड है एल आई एफ, आपका रफली एक बार लिख लें, टी इस साइड मिलेगा। I F हमारे पास है 3 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर प्रकार खोलेंगे, I F आपका रहेगा 3 सेंटीमीटर। अब एल देखो साथ साथ टिक कर जाए, एल आई आज क्या है I F. अब हमारे पास टी यहाँ से एल एफ चेक करेंगे 4.5, ये आपका 4.5 इस प्रकार से कट किया, इनको साथ साथ ज्वाइन करवा दें। अब ये आपकी साइड ये भी कंप्लीट, ये साइड भी आपकी कंप्लीट। अब हमारे पास है टी एल, टी एल ये है 2.5, 2.5 हम यूज़ करेंगे, ये 2.5। फिर है I T, आई यहाँ से है 4 सेंटीमीटर, ये आपका 4 सेंटीमीटर, यहाँ से इसको भी कट किया, इस पॉइंट को भी आप मिला दें, ये आपका क्वाड्रिलेटरल कंप्लीट हुआ। एफ, ये आपका टी, ये लाइन गिवन है, और जो जितनी साइड है उसके अकॉर्डिंग लिखें। एल आई हमारे पास 4 सेंटीमीटर, I F हमारे पास 3 सेंटीमीटर, टी से एल आपके पास है 2.5 सेंटीमीटर, एल से एफ हमारे पास है 4.5 सेंटीमीटर, I T हमारे पास है 4 सेंटीमीटर। ये आपका क्वाड्रिलेटरल। और कंस्ट्रक्शन जो स्टेप आप पहले करते हैं उसको पहले लिखेंगे, साथ साथ लिखते जाएं एक एक स्टेप आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग हमारे पास है ओ एल, ओ एल है यहाँ पे 7.5 सेंटीमीटर, तो ये आपका ओ एल 7.5 सेंटीमीटर, ये आपका ओ, ये एल, तो इस साइड आपका मिलेगा जी ओ एल, ये मिलेगा आपको डी। अब हम स्टार्ट करते हैं, ओ एल हमारी आ चुकी है, जी से एल यानी ये 6 सेंटीमीटर, जी से एल यानी एल से हम रखेंगे और ये आपके जी एल, जी एल के बाद आपके बाद देखते हैं कि जी से हमारे पास ओ की कोई है, जी एल आपकी आ चुकी है। जी से डी, जी से डी भी हमारे पास पॉइंट फिक्स नहीं है। एल से डी, एल से डी आपके पास फाइव, एल से डी है फाइव, तो एल से डी यहाँ पे हमें किया, ये एल से डी आपका आ चुके हैं, इसको साथ साथ टिक करते जाएं। ओ से डी, ओ से डी आपका टेन सेंटीमीटर, ये आपका टेन सेंटीमीटर, तो आपका डी पॉइंट फिक्स हो चुके हैं, डी पॉइंट आपका फिक्स हो चुका है। इसको मिला दें साथ साथ आपकी लाइनिंग। अब हमें हमारे पास बचता है ओ से डी आपका आ चुके हैं, जी से डी, जी से डी आपका है सिक्स सेंटीमीटर, तो यहाँ पे आप रखेंगे सिक्स सेंटीमीटर पे आप आर्क लगाएंगे एक, इसको आप कट कर दें सिक्स सेंटीमीटर, ये आपका कट हो चुका है और इसको ज्वाइन करवा दें। ये रहेगा आपका जी ओ एल डी, आपका क्वाड्रिलेटरल कंप्लीट हुआ। ये आपकी साइड भी यहाँ पे लिख देते हैं हमारे पास जो जो गिवन साइड है। सबसे पहले है O L seven point five centimetre, G L हमारे पास है सिक्स सेंटीमीटर, जी से डी, जी से डी आपके पास है सिक्स सेंटीमीटर, एल से डी ये आपके पास है फाइव सेंटीमीटर, ओ से डी ये आपके पास रहेगी टेन सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपके पास रोम्बस है। रोम्बस में चारों साइड इक्वल होती हैं, डायगोनल परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास देखो बी एन, बी एन भी डायगोनल है, डी ई ये भी आपके पास डायगोनल है। तो सबसे पहले हम एक डायगोनल ले लेते हैं। तो स्टार्टिंग मैंने करी डी ई से, ये आपके पास डायगोनल है सिक्स पॉइंट फाइव, ये आपका सिक्स पॉइंट फाइव, इस प्रकार से डायगोनल लिया आपने, इसका नाम है डी ई। तो आपका जो B E N D, B यहाँ पे मिलेगा, बी ई एन डी कर सकते हैं, B E N D, N D clockwise. फिर हमें इसको बाइसेक्ट करना है, परपेंडिकुलर बाइसेक्ट, हाफ से ज़्यादा प्रकार, ऊपर भी कट नीचे भी। फिर करेंगे इस साइड से और इसको एक बार डॉटेड लाइन से मिला देते हैं।
अब हमारे पास ये सेंटर पॉइंट आ चुके हैं, एक डायगोनल आपका यूज हो चुका है, दूसरा डायगोनल है इसका हाफ कर लें एक बार आप। यहाँ पे आपके पास 5.6 है, हाफ किया आपने 2.8, तो 2.8 प्रकार खोलेंगे, 2.8 सेंटर पॉइंट से 2.8 पे ऊपर और 2.8 पे नीचे कर और इनको ज्वाइन करा दें। ये आपका रोम्बस बी ई एन डी। इसी के साथ आपकी ये एक्सरसाइज कंप्लीट हुई। नेक्स्ट वीडियो में हमारे नेक्स्ट एक्सरसाइज। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.